नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exampathfinder में। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक जॉब एप्लीकेशन की जानकारी लेकर आई हूँ, जो कि Atal Bihari Vajpayee government medical college के द्वारा घोषित की गई है फॉर एकेडमिक्स 2021 से 2022 तक के लिए। साथ ही मैं आपको बता दूँ, टोटल तीन course Admission की घोषणा हुई है और वो जो हमारा जो सबसे पहला course है वो है मेडिकल लैबोरेटरी टेक्नीशियन, जो हमारा दूसरा course है वो है एक्सरे रेडियोग्राफर टेक्नीशियन और जो हमारा तीसरा course है वो है ओटी टेक्नीशियन। गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे एसेंशियल क्वालिफिकेशंस में मेंशन्ड है कि जो कैंडिडेट है उनके पास इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन की सर्टिफिकेशन होनी चाहिए। बेसिकली आप ट्वेल्थ पास्ड होने चाहिए किसी भी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से। और जो आप यहाँ पे एड्रेस देख सकते हो, ये एड्रेस आपको मध्य प्रदेश की दी गई है। ये जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो ऑफलाइन है और साथ ही आपको दिए गए इस एड्रेस पे आपको अपना एप्लीकेशन सेंड करना है। तो जो एड्रेस है वो है dean Atal Bihari Vajpayee government medical college Vidisha four six four double zero one Madhya Pradesh का। इस आपको दिए गए इस एड्रेस पे आपको अपना एप्लीकेशन सेंड करना है। मैंने इसको हाईलाइट कर रखा है, आप चाहो तो कहीं पे नोट डाउन कर लो या फिर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और साथ ही जब आप हमारे साथ यहाँ नीचे आओगे तो आप देख सकते हो अटैचमेंट सेक्शन में यहाँ पे दो अटैचमेंट्स है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन और इंग्लिश एडवर्टीजमेंट। ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सारी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन होती है जो भी government या फिर जो भी कॉलेज अथॉरिटीज़ अपने स्टूडेंट्स के लिए करती है। इस केस मैंने आपको बता रखा है ऑफिशियल नोटिफिकेशन में सारी आपकी डॉक्यूमेंटेशन होगी कि वैकेंसी कितनी है, यानी कि course के लिए सीट्स कितने हैं। आप देख सकते हो जो लास्ट डेट है वो क्या है, वो सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ही मिलेगी। आप चाहोगे कि कहीं कहीं और आपको ये नोटिफिकेशंस या फिर कहीं और आपको ये इन्फॉर्मेशंस मिले तो वो आपको नहीं मिलेगी। और हमारे प्लेटफॉर्म में हम इन ऑफिशियल नोटिफिकेशंस को यहाँ पे अटैच करते हैं और आपके लिए आप डाउनलोड भी कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको ऐसे ऑफिशियल नोटिफिकेशन में अगर इंटरेस्ट है तो आप डायरेक्टली हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर आ सकते हो और यहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हो। आप जब यहाँ पे इसे डाउनलोड करोगे तो आपको एक ऐसी डॉक्यूमेंटेशन मिलेगी। आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा जो सबसे पहला course है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नीशियन, यहाँ पे जो आपके पास सर्टिफिकेशन होगी वो या तो वो डिप्लोमा होनी चाहिए और साथ ही आपके पास टोटल 20 सीट की अनाउंसमेंट की गई है। जो यहाँ पे हमारी दूसरी पोस्ट है वो है एक्सरे रेडियोग्राफर टेक्नीशियन, इन यहाँ पे भी टोटल 20 पोस्ट की घोषणा की गई है। और जो हमारा लास्ट है जो है ओटी टेक्नीशियन, यहाँ पे इनके लिए भी 20 सीटों की घोषणा की गई है। तो टोटल 60 सीट्स है जिनकी घोषणा की गई है। जब आप यहाँ पे नीचे आओगे तो आप देख सकते हो कि इनके लिए जो starting date of application process है इस course के लिए वो है 11 फरवरी 2022, मीन्स 11 फेब 2022। साथ ही जो आपकी जो यहाँ पे लास्ट डेट है वो है 21 फरवरी 2022, यानी कि twenty first Feb two thousand twenty two। Guys, मैंने आपको इस पूरे एप्लीकेशन से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट जानकारी सुनिश्चित की है। आप देख सकते हो ये एप्लीकेशन हिंदी में है तो आप इसे पढ़ भी सकते हो। गाइस, साथ ही मैं आपको ये भी बता दूँ कि अगर आपको इस पूरे एप्लीकेशन से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए इनके अपने वेबसाइट से, तो यहाँ पे इनकी वेबसाइट दी गई है जो कि है W W W dot G M C V I D I S H A dot O R G. तो गाइस, आप इस एड्रेस पे यहाँ पे अपने वे-, इस वेबसाइट को खोलकर इनको देख सकते हैं। जो भी आपको अपनी आगे की क्वेरीज़ है या फिर इससे इजी एक वे मैं आपको बता सकती हूँ कि अगर आपको कुछ भी यहाँ पे प्रॉब्लम है इस पूरे एप्लीकेशन प्रोसेस है, कुछ भी डाउट्स है, तो आप डायरेक्टली हमारे प्लेटफॉर्म alert dot exampathfinder dot com पर आ सकते हो और यहाँ पे आप जब इस फोरम बटन को क्लिक करोगे तो आप हमारी community forum पे आओगे। इस community forum पे आप यहाँ पे नीचे एक राइट रिप्लाई का सेक्शन देखते हो। इस राइट रिप्लाई के सेक्शन में जब आप अपनी क्वेरीज या अपने डाउट्स कुछ भी यहाँ पे लिखोगे तो वो हम तक आएगा और हम आपको हेल्प कर देंगे उनको सॉल्व करने में। गाइज़, ये पूरी प्लेटफॉर्म आपके हेल्प के लिए बनाई गई है, तो आप इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करें और इनके बेनिफिट्स लें। आप हमसे इंटरेक्ट भी कर सकते हो, आप हमसे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपको दी गई है, तो आप इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। साथ ही इस प्लेटफॉर्म की जो ये लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी, सो दैट अगर आपको वीडियो देखते वक्त भी कुछ इश्यूज़ आते हैं तो आप डायरेक्टली एक टैप करके अपने सारे क्वेरीज यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो। गाइस, इस पूरे एप्लीकेशन प्रोसेस यानी कि इस पूरे Admission course से रिलेटेड मैंने आपको सारी इंपॉर्टेंट जानकारी दे दी है। स्टिल अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप डायरेक्ट हमसे पूछें। आई होप आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। And thank you so much guys, all the very best.